दोस्तों नमस्कार। बेरोजगारी का लोकतंत्र से क्या वास्ता? पेपर लीक का लोकतंत्र से क्या वास्ता? हाथ में डिग्री है लेकिन नौकरी मिलती नहीं, इसका भी लोकतंत्र से क्या वास्ता? न्याय मिलता नहीं, कानून का राज गायब हो चला है तो इसका भी लोकतंत्र से क्या वास्ता? कोई महिला सड़क पर न्याय की गुहार लगा रही है, कोई लड़की यौन शोषण के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने के लिए तड़प रही है, लेकिन कुछ होता नहीं तो इसका लोकतंत्र से क्या वास्ता? तो क्या वाकई लोकतंत्र से इन सारे मुद्दों का जो जनता के भीतर से उठ रहे हैं कोई वास्ता नहीं है, या लोकतंत्र ही गायब कर दिया गया है इसीलिए ऐसे मुद्दे खड़े हो रहे हैं? और पहली बार इस देश के भीतर में जनता अपने मुद्दों के आसरे आंदोलन करते हुए इस देश की राजनीति को प्रभावित करने की दिशा में बढ़ चुकी है और यह सत्ता के लिए खतरे की घंटी है, खास तौर से मौजूदा वक्त में मोदी सत्ता के लिए, क्योंकि यह कोई आसान परिस्थिति नहीं है कि 38 दिनों तक जंतर मंतर पर जो महिला पहलवान बैठकर यौन शोषण के खिलाफ आवाज उठा रही थी और जिसने किया है उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाकर कार्रवाई की मांग कर रही थी, और वही आरोपी शख्स इस देश की संसद के भीतर अलग-अलग जगहों पर तस्वीर खिंचाता है, हाथ उठाता है, गलबैयां डालता है और गर्व के साथ वापस अपने घर लौट जाता है। लेकिन जिस दिल्ली पुलिस ने उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की, उससे पूछताछ के लिए ना दिल्ली पुलिस उसके पास जाती है, बल्कि उस तक या उस संसद भवन तक महिला पहलवान पहुंच ना पाए इसको रोक देती है। इतना ही नहीं, देर रात होते होते जानकारी यह भी आती है कि जो महिलाएं बैठी थी और उनके साथ जो तकरीबन 100 से ज्यादा लोगों की मौजूदगी थी, सबके खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली गई, क्योंकि सरकारी काम में वह बाधा डाल रहे थे। उन पर दंगा भड़काने का भी आरोप है और उन पर इस तरीके से जो परिस्थितियां पैदा कर दी गई उसको लेकर भी आरोप है। यानी इस देश के भीतर में कानून सत्ता के लिए काम करता है, यह पहला मैसेज हो सकता है। लेकिन अब बड़ा मैसेज यह हो चला है कि अब वाकई इस देश में लोकतांत्रिक परिस्थितियां खत्म हो चली है, इससे जोड़कर जनता अपनी परिस्थिति को देखने लगी है। अगर ऐसी परिस्थिति है तो फिर क्या साक्षी मलिक और क्या विनेश फोगाट या bajrangpuniya या कोई भी क्यों सरकार की चौखट तक पहुंचे और क्यों नहीं दिल्ली पुलिस उन्हें रोक दे? क्योंकि सवाल मौजूदा राजनीतिक सत्ता का है और खास तौर से अगर कोई आंदोलन राजनीति को प्रभावित करते हुए इस देश के बेसिक स्ट्रक्चर पर सवाल उठा रहा है तो यह सब कुछ सामान्य घटना नहीं है। जब पहली बार लोगों के आंदोलन जो कि यौन शोषण के खिलाफ लड़कियों के जरिए निकल कर आए, उसने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, उसने दिल्ली पुलिस के दरवाजे पर कई बार दस्तक दी, बावजूद इसके कानून काम करता हुआ दिखाई दे नहीं रहा है। और राजनीतिक तौर पर इस देश की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को इन लड़कियों के पीछे आकर खड़ा होना पड़ा। तो क्या यह एक जागरूकता है या आने वाले वक्त में मोदी सत्ता के लिए वाकई खतरे की घंटी तो नहीं है? क्योंकि जब कोई मुद्दा इस देश की राजनीति से प्रभावित ना हो, बल्कि राजनीति को ही अपने साथ समाहित कर ले और सवाल खड़ा करने लगे कि किस तरीके की लोकतांत्रिक स्थितियां इस देश के भीतर में है, इस देश के भीतर में कॉन्स्टिट्यूशन और रूल ऑफ लॉ है या नहीं है, जब ऐसे सवाल उठने लगे, वह भी आम लोगों के जरिए आंदोलन की शक्ल में, धरना प्रदर्शन की शक्ल में, तो उसे खत्म कर देना सरकार की पहली जरूरत होती है। और ध्यान दीजिए, हुआ यही है, जंतर मंतर पर जो भी था तंबू उम्बू सब कुछ उठा दिया गया। और इतना ही नहीं, खुले तौर पर कहा गया कि अब दोबारा जंतर मंतर पर बैठने की इजाजत नहीं दी जाएगी। यानी इस देश के भीतर में अभिव्यक्ति और अभिव्यक्ति के साथ न्याय की मांग और उसकी गुहार लगाते हुए विरोध प्रदर्शन करने के लिए भी आपको उसी दरवाजे पर जाना है जिस जो कार्रवाई कानूनी तौर पर नहीं कर रही है। यह कोई जटिल प्रक्रिया नहीं है, यह पहली बार भारत के भीतर में ऐसा हुआ है ऐसा भी नहीं है। इमरजेंसी के वक्त को भी याद कीजिएगा तो उस दौर में भी ऐसी परिस्थितियां थी और उस वक्त जयप्रकाश नारायण ये चाहते थे कि किसी तरीके से युवा इस देश का समझे कि उसके साथ जो कुछ हो रहा है कॉलेजों में, जो कुछ एजुकेशन को लेकर हो रहा है, वो युवा राजनीतिक तौर पर चाहे अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज में बटा हुआ हो, लेकिन एजुकेशन को लेकर, शिक्षा को लेकर, पढ़ाई को लेकर, नौकरी को लेकर ये सारी चीजें राजनीतिक तौर पर नहीं बांटी जा सकती है। लेकिन यह सारी चीजें अगर गौण हो रही है, खत्म की जा रही है, उस रास्ते हमारी इकोनॉमी, उस रास्ते हमारी पूरी राजनीति, उस रास्ते हमारा समाज जा ही नहीं रहा है और सब कुछ एक सत्ता के अधीन हो गया है, तो इस देश के लोगों को सोचना होगा कि जब वह अपने मुद्दों को लेकर आते हैं तो वह कम से कम तात्कालिक ना हो, वो कम से कम स्थानीय ना हो, वो कम से कम संकीर्ण ना हो। और ध्यान दीजिए, जो कुछ हरियाणा से निकलकर लड़कियां जब दिल्ली के जंतर मंतर पर पहुंची तो पहले राउंड में उन्होंने सत्ता पर भरोसा किया, दूसरे राउंड में सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ गया, बावजूद इसके एक उम्मीद और आस बनी रही। लेकिन जब खुले तौर पर सारी चीजें नजर आने लगी तो मसला यह नहीं था कि बृजभूषण शरण सिंह की गिरफ्तारी होगी या नहीं होगी। सत्ता के सामने मुद्दा यह था कि दरअसल अगर इस तरीके से हर व्यक्ति के मुद्दे आंदोलन की शक्ल से निकलकर सत्ता के सिस्टम को चेतावनी और चुनौती देते हुए दिखाई देंगे तो उन्हें कम से कम हटाना जरूरी है, उनके भीतर खौफ पैदा करना जरूरी है। सही मायने में कहिए तो कल जो हुआ वह एक स्क्रिप्टेड चीज थी। ऐसी परिस्थिति नहीं थी कि दिल्ली पुलिस को नहीं पता था कि कल उनका आखिरी दिन होगा। यह भी उन्हें पता था कि यह निकलेंगे जरूर 11 बजे के बाद और पहुंचना चाहेंगे संसद भवन के सामने, जहां पर महिलाओं को, लड़कियों को यौन शोषण के मुद्दे के मद्देनजर वहां पर जो महापंचायत बुलाई गई है उसमें ये शरीक निकले निकलेंगे यहां से। तो चंद पैदल चलने के रास्ते के भीतर ही 10 कदम नहीं चले तो उनकी घेराबंदी शुरू हुई। मैसेज था यह कि इस देश के भीतर में राजनीति भी समझ ले और आम लोग भी समझ ले। अगर कोई चुनौती राजनीतिक सत्ता को इस लिहाज से देने की स्थिति में आ जाए जहां पर वातावरण राजनीतिक तौर पर चुनौती वाला मुद्दों के आसरे खड़ा होने लगे तो सत्ता इसे बर्दाश्त नहीं करेगी। आप कह सकते हैं इस देश के भीतर में इंदिरा गांधी की भी खतरे की घंटी उसी वक्त बज गई थी जिस वक्त पटना में आंदोलन शुरू हुआ था और 1974 में जून के महीने में जब उन्होंने नारा दिया था संपूर्ण क्रांति का और यह कहकर दिया था ऐसा ना हो कि एक जाए तो दूसरा आ जाए, यानी नागनाथ गया है तो सापनाथ आ जाए, हमें पूरे सिस्टम को चेंज करना है। तो क्या मौजूदा वक्त की परिस्थितियां उसी दिशा में तो नहीं जा रही है? उससे पहले एक चीज जरा समझ लीजिए, भारत अपने आप में आश्चर्यचकित करने वाला देश है, क्योंकि आश्चर्य इस देश के भीतर इस बात को लेकर है कि अंग्रेज डेढ़ लाख की उनकी पूरी संख्या जो भारत में पहुंची, लेकिन किस आसानी से उन्होंने बरसों बरस और शताब्दी तक भारत को गुलाम बना लिया। और आजादी के तुरंत बाद याद कीजिए केरल में जब कम्युनिस्ट पार्टी जीत गई, इसको लेकर भी बड़ा शोर मचा, बड़ा हंगामा हुआ और कहा गया यह भी तो एक आश्चर्यजनक और चमत्कार करने वाली घटना है। और 1977 में इंदिरा गांधी ने चुनाव का ऐलान किया तो यह जानकर किया था कि चुनाव जीत जाएंगी, लेकिन इस देश ने उन्हें चुनाव हरा दिया। और फिर याद कीजिए 1989 एक वीपी सिंह निकले थे बफोर्स के मुद्दे को लेकर और राजीव गांधी की पूरी सरकार भरभरा कर गिर गई, जनता वीपी सिंह के साथ खड़ी हो गई। और 2004 में अटल बिहारी वाजपेयी की शाइनिंग इंडिया किस तरीके से जनता ने चकनाचूर की, यह भी इस देश के भीतर किसी चमत्कार से कम नहीं। और 2014 में नरेंद्र मोदी की जीत भी किसी चमत्कार से कम नहीं, क्योंकि जो आरोप 2002 में लगे और उस वक्त अटल बिहारी वाजपेयी उन्हें राजधर्म का पाठ पढ़ाने गए थे, बावजूद इसके इस दौर में 2014 में आने के बाद जो जीत मिली वह एक पराकाष्ठा है, लेकिन इसका दूसरा हिस्सा मौजूदा वक्त के दायरे में सिमटा हुआ है।
याद कीजिए अटल बिहारी वाजपेयी उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ बानवे में जब बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद सरकार बनी और वह भी अल्पमत की सरकार थी, लेकिन सबसे बड़े पार्टी के तौर पर वाजपेयी की सरकार थी, एक सौ इकसठ सांसद थे उनके, लेकिन पार्लियामेंट के भीतर तेरह दिनों में सरकार गिर गई क्योंकि उनके साथ कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी उस वक्त खड़ा होने को तैयार नहीं थी, तो बहुमत मिला नहीं और उन्हें राष्ट्रपति को जाकर इस्तीफा देना पड़ा। अब मौजूदा वक्त में दोबारा आइए। पहला हिस्सा यह है कि जब इंदिरा गांधी के दौर में जनता अपने मुद्दों को राजनीति की शक्ल देकर सत्ता के पूरे सिस्टम और डेमोक्रेसी को लेकर सड़कों पर सवाल खड़े करने लगी थी, क्या ऐसी परिस्थिति इस देश के भीतर धीरे-धीरे बन रही है या राजनीतिक तौर पर अब सक्रियता और जागरूकता जनता के बीच आ रही है, खास तौर से कल जो हुआ। और दूसरी परिस्थिति है, ये प्रधानमंत्री मोदी भी जानते हैं और अमित शाह भी जानते हैं, दो सौ बहत्तर से कम सीटें अगर दो हज़ार चौबीस में आई तो सरकार बनाना मुश्किल हो जाएगा। हालांकि उनके जहन में यह सवाल हो सकता है कि हमारे साथ बीजेडी आ जाएगी, यानी नवीन पटनायक आ जाएंगे, जगन रेड्डी आ जाएंगे, हमारे साथ तो वह तमाम छत्रप भी आकर खड़े हो जाएंगे, जिसमें चंद्रबाबू नायडू का भी नाम ले लीजिए, मायावती का नाम भी ले लीजिए, यह लोग आकर खड़े हो जाएंगे। और अगर हम अल्पमत में भी रहेंगे लेकिन सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के तौर पर रहेंगे तो हमें सत्ता तो मिल ही जाएगी। यही चीज उन्नीस सौ छियानवे में अटल बिहारी वाजपेयी ने सोचा था, छत्रप तो साथ आकर खड़े हो जाएंगे, लेकिन धीरे धीरे छोटे छोटे राजनीतिक दलों तक ने दरकिनार उनको साथ खुद को किया और उनसे अलग थलग परिस्थिति लाकर खड़ा कर दी। उस वक्त भी जनता सक्रिय हो रही थी, जनता समझ रही थी कि डेमोक्रेसी गायब है, और डेमोक्रेसी गायब होने का मतलब यह होता है कि लोकतंत्र का अर्थ लोगों द्वारा लोकतांत्रिक प्रक्रिया में सम्मिलित होने का सर्वाधिक मौका मिलना चाहिए, होना चाहिए, जो मौजूदा वक्त में गायब हो चला है। तो लोगों के भीतर यह सवाल है, क्योंकि लोकतांत्रिक व्यवस्था में ही लोग जो जिसमें खास तौर से युवा तबका शामिल होता है, उसकी अपनी भूमिका क्या है, जब उसके भीतर यह सवाल आने लगता है, जो सवाल आज की तारीख में sakshimalik या vineshphogat उठा रही है या bajrangpuniya कह रहे हैं, इस अंदाज को परखने की कोशिश इसलिए कीजिए क्योंकि जो कल जो कुछ हुआ उसमें एक सौ नौ लोगों पर एफआईआर, तीन आरोप, दंगा फैलाना, सरकारी काम में बाधा डालना और गैर कानूनी जमावड़ा, और इजाजत अब जंतर मंतर पर नहीं देंगे, लेकिन उसके एक कदम और आगे एक रिटायर्ड आईपीएस हैं एनसी अस्थाना, उन्होंने एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि जरूरत हुई तो गोली भी मारेंगे, मगर तुम्हारे कहने से नहीं, अभी तो सिर्फ कचरे के बोरे की तरह घसीट कर फेंका है। दफा एक उनतीस में पुलिस को गोली मारने का अधिकार है। उचित परिस्थितियों में वह हसरत भी पूरी होगी, मगर वह जानने के लिए पढ़ा लिखा होना आवश्यक है। फिर मिलेंगे पोस्टमार्टम टेबल पर। यह एक पूर्व आईपीएस का ट्वीट है। हालाँकि बजरंग पुनिया ने तुरंत जवाब दिया। उन्होंने पुनिया ने कहा, भाई सामने खड़े हैं, बता कहां आना है, गोली खाने कसम है पीठ नहीं दिखाएंगे, सीने पे खाएंगे तेरी गोली, यही बाकी रह गया है, अब हमारे साथ जो कुछ हो रहा है तो यह भी सही। यह दोनों परिस्थितियां भारत की उस राजनीति को इंडिकेट करती है जिस राजनीति के दायरे में सत्ता नहीं चाहती है कि कोई उनसे सवाल पूछे, सत्ता नहीं चाहती है कि कोई उनके कामकाज में दखल दे, सत्ता नहीं चाहती है कि अगर वो अपने हिसाब से न्याय की परिभाषा गढ़ रही है तो उसको लेकर भी कोई सवाल हो। लेकिन दूसरी तरफ एक ऐसी परिस्थिति समाज के भीतर क्या वाकई बनने लगी है या बन रही है, या इस घटना ने दिखा दिया जिसका डर सत्ता को भी है कि अगर वाकई इस तरीके से राजनीतिक जागरूकता आ गई और टकराव की परिस्थिति समाज के भीतर सत्ता और जनता के बीच शुरू हो गई तो राजनीतिक दल मायने नहीं रखते हैं, जनता मायने रखती है। तो क्या इसीलिए संसद के भीतर राजनीतिक दल और सड़क पर आम लोगों के मुद्दे के सहारे आम लोगों का संघर्ष, दोनों को पूरे तरीके से खत्म कर देना है? क्या वाकई ऐसी परिस्थिति धीरे-धीरे बन रही है? क्योंकि बेरोजगारी का सवाल लोकतंत्र से क्या लेना देना, जिसकी हमने शुरुआत की, लेकिन बेरोजगारी क्यों है और डेमोक्रेसी अगर गायब हो चली और सत्ता अगर गवर्नेंस के तौर पर फेल हो रही है, लेकिन लोकतंत्र का पाठ बार-बार पढ़ाया जा रहा है अलग-अलग तरीके से, जो कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं इसको लेकर भी सवाल नहीं है, तो ये सारे मुद्दे निकल कर आएंगे। तो क्या इस दौर के भीतर में लोकतंत्र, जिसका बीज जो होता है वह चुनाव होता है, उस चुनाव के जरिए जो बाहुबल है, जो पूंजी है, वह भी अगर इस पॉलिटिक्स के जरिए निकलकर सामने आ रही है तो आपके सामने एक झटके में बृजभूषण शरण सिंह नजर आने लगेंगे। उत्तर प्रदेश की राजनीति में उनका दखल, वह पूंजी के लिहाज से हो सकता है, बाहुबल के लिहाज से हो सकता है, वह राजनीति के जरिए सत्ता के अनुकूल हो सकते हैं, लेकिन यही राजनीति अगर कानून को ना चलने दे, दिल्ली पुलिस तक को कह दे कि आप कार्रवाई नहीं करेंगे, तो यह दरअसल उस डेमोक्रेसी से जुड़ जाता है जिस डेमोक्रेसी को लेकर सवाल इस दौर में गायब हो चले हैं। तो क्या यह माना जाए कि जो कुछ हो रहा है या जो कुछ हुआ या आने वाले वक्त में दोबारा रिस्पॉन्स इस तरीके से निकलेगा तो उसमें सवाल बृजभूषण का नहीं है, सवाल उस लोकतंत्र का है। और शायद इसीलिए कल का दिन लोकतंत्र के मंदिर के उद्घाटन का था।
और उसी पर हमला था। तो यह बेहतर स्थिति सत्ता के लिए थी या विपक्ष के लिए थी या आंदोलन के लिए थी? तीनों परिस्थितियों को देखिएगा तो सत्ता के लिए जरूरी था मैसेज देना। उसने इस मैसेज को बाखूबी दिया, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है। लेकिन दूसरी तरफ राजनीतिक तौर पर सक्रियता इस देश के सिस्टम को और डेमोक्रेसी को समझने की परिस्थिति में वह लड़कियाँ भी आ गई जो अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं, जिनकी पहचान अंतर्राष्ट्रीय तौर पर है। और इसके अलग-अलग हिस्से को जब आप परखना शुरू कीजिएगा, जब हम इन बातों का आपसे जिक्र कर रहे हैं, तो हमें पता नहीं क्यों 2014 के सितंबर अक्टूबर के महीने में प्रधानमंत्री द्वारा दिया गया पार्लियामेंट के भीतर का वो भाषण याद आता है, जब वो खुद कह रहे थे नरेंद्र मोदी बतौर प्रधानमंत्री कि जितने भी दागी हैं पार्लियामेंट के भीतर, ये जल्दी से जल्दी अदालत में जाए, इनके लिए हो तो स्पेशल कोर्ट बनाई जाए और वहाँ से ये पाक साफ होकर आए, जिससे ये संसद लहलहाने लगे। यकीनी तौर पर कोई भी कहेगा कि प्रधानमंत्री अगर सोच रहा है, क्योंकि उस समय 172 थे 2014 में जो सांसद थे दागी थे, अलग-अलग आरोप थे जिसका जिक्र दोबारा दोहराने की जरूरत नहीं, बड़े संगीन अपराध थे इनके ऊपर जो इन्होंने हलफनामे में लिख कर दिए थे। लेकिन अक्टूबर 2014 के बाद से जो अदालतों का बनना शुरू हुआ, 4 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा, आप हमको बताएँगे कितने सांसद कितने विधायक दागी हैं, उन पर लंबित आपराधिक मामले कौन-कौन से हैं, जानकारी देंगे। सरकार जानकारी नहीं दे पाई। ये 2018 का जिक्र है। और फिर 4 साल बाद 2022 में आ जाइए, आज की तारीख में भी इन परिस्थितियों का कोई जवाब नहीं। ये अलग मसला है कि तब 172 सांसद थे जो आज की तारीख में बढ़कर 212 से ज्यादा हो गए हैं लोकसभा के सांसद, और उसमें एक 212 में से 103 जो है bjp के सांसद हैं जो दागी हैं। ये सवाल इसलिए बड़े महत्वपूर्ण हैं क्योंकि जब हम जिक्र करते हैं सत्ता के उस डेमोक्रेसी मॉडल का, तो उसमें जाहिर है ये एक बृजभूषण मॉडल भी है जो अपने तौर पर रेंगता है, जो बतलाता है कि चुनाव जीतने के लिए पैसा चाहिए, पैसे के लिए शायद ये पूरा का पूरा प्रोसेस, उसमें पेपर लीक का पैसा भी हो सकता है और उसमें बॉन्ड के पैसे भी हो सकते हैं जो इलेक्ट्रल बॉन्ड के हों, उसमें कॉरपोरेट द्वारा दिया गया पैसा भी हो सकता है, उसमें इस देश से कर्ज लेकर भगौड़े जो भाग गए देश छोड़कर और पैसा नहीं लौटाया उसका कुछ हिस्सा भी हो सकता है उस राजनीति में, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारी परिस्थितियाँ आखिर में एक जगह जाकर सिमट जाती है, क्योंकि उस वक्त जवाब नहीं दिया गया। और नवंबर 2017 में पूछा गया था बाकायदा 1581 एमपीज और एमएलए पर जो मुकदमे हैं इसकी जानकारी दीजिएगा, नहीं दिया गया।
अगस्त 2018 में दोबारा पूछा गया, नहीं दिया गया। उसके बाद जो शुरुआती दौर में, आज की तारीख में तो ज्यादा स्पेशल कोर्ट काम कर रहे हैं 18, उस दौर में 12 स्पेशल कोर्ट थे, जिसमें दिल्ली में 2 थे और बाकी जो 10 राज्य हैं, यूपी, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल, बंगाल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और तमिलनाडु, संयोग से यहां स्पेशल कोर्ट काम कर रहे हैं। जो सांसद होते हैं जिन पे जो दाग होता है, जैसे बृजभूषण शरण सिंह का जिक्र हम कर रहे हैं, स्पेशल कोर्ट को इसको निपटाना चाहिए था, लेकिन ये पूरी प्रक्रिया चलती चली गई, लोग बढ़ते चले गए, दागियों की तादाद, और जो करोड़ों रुपए खर्च हुए स्पेशल कोर्ट पर, एक साल में उस समय खर्च तकरीबन साढ़े सात करोड़ का हो रहा था। टैक्स पेयर का ही पैसा है। पूरे सिस्टम को जब तक इस देश का युवा नहीं समझेगा, जब तक इस देश में जो लोग अपने मुद्दों को लेकर बड़े छोटे स्तर पर काम करते हैं, सोचते हैं स्थानीय स्तर पर काम कर लें, बिहार में ही छात्र आंदोलन कर रहे थे, वो क्या सोच रहे थे, अच्छा नौकरी मिल जाएगी, सत्ता बदल जाएगी तो नौकरी मिल जाएगी, नहीं मिली नौकरी। बड़े तात्कालिक होते हैं, संकीर्ण होते हैं। इलाहाबाद के भीतर जो छात्र आंदोलन कर रहे थे, क्या हुआ उसका? जब तक उस परिस्थिति को राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में ले जाने की स्थिति पैदा नहीं होगी, जैसे यौन शोषण वाले मसले को लेकर अंतर्राष्ट्रीय महिला पहलवानों ने जंतर मंतर पहुंचकर पहले सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, उसके बाद दिल्ली पुलिस पर दबाव बनवाया और आदेश के बाद उन्होंने एफआईआर दर्ज की, लेकिन उसके बाद फिर एक सन्नाटा। लेकिन राजनीतिक तौर पर पहली बार उन्होंने मंच भी खोला जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के लोग जाने लगे। यानी राजनीतिक सक्रियता और राजनीतिक समझ जो जनवरी के महीने में नहीं थी, वो अप्रैल के महीने में आ गई। यह एक स्थिति है भारत की राजनीति के भीतर जिसमें पहली बार यह सवाल खड़ा हो चला है, क्या अगर कोई आंदोलन इस शक्ल में भारत की राजनीतिक सत्ता को चुनौती देने की स्थिति में आ जाएगा तो क्या होगा। और ध्यान दीजिए, इसीलिए जो महिला पहलवानों के साथ जो हुआ, उसके बाद जिन शब्दों का इस्तेमाल दिल्ली पुलिस ने किया और एफआईआर जिस तर्ज पे दर्ज की, उसमें सारे सवाल यही हैं कि क्या इस दौर में हर चीज का केंद्र बिंदु कहीं चुनाव तो नहीं हो रहा है और कहीं लोकतंत्र की प्रक्रिया तो नहीं हो रही है? क्योंकि जब चुनाव की प्रक्रिया धन, झूठ, भ्रष्टाचार, बल प्रयोग पर आकर टिक जाए, ब्लैक मनी पर आकर टिक जाए, जाल फरेब रचे जाने लगे, ये सारी चीजें जब आने लगे तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं अब इस देश के भीतर में लोगों के सवाल उन डेमोक्रेसी से ना जुड़ जाएं। यही चीज कल नजर आ रही थी जो लोकतंत्र के मंदिर का उद्घाटन एक तरफ और दूसरी तरफ आंदोलन करते हुए बच्चों के साथ जो एक बड़ी भीड़ निकली, वह सिर्फ वहां पंचायत करने जा रही थी, अपनी मांगों को दोहराना चाहती थी। और अगर कानून की किताब भी किसी ने पढ़ी हो तो भी वो समझ सकता है कि दरअसल जो एफआईआर दर्ज होती है उसके बाद पुलिस का क्या काम, और एफआईआर भी जिस धारा में दर्ज हुई उस पर के बाद पुलिस का क्या काम, और जो शख्स सांसद ही सही लेकिन उस पे जो आरोपों की पेरी पूरी फेरिस्त है उसके बाद पुलिस को क्या मूव करना चाहिए और उसके बाद पॉलिटिकल पार्टी को क्या मूव करना चाहिए। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया में ना जाने क्यों सत्ता को यह लगने लगा कि उसकी राजनीतिक जमीन ना हिल जाए, और राजनीतिक जमीन हिल ना जाए बल्कि हिलने लगी, तब उसने इस परिस्थिति को लाकर खड़ा कर दिया कि हम जैसे कहेंगे आपको डरना होगा, खौफ होना चाहिए, संवाद नहीं होगा, हम जो चाहते हैं वही होगा। और शायद यही वो स्थिति है जब इस देश के भीतर के हर मुद्दों को जब आप देखना इस मौजूदा सत्ता के कार्यकाल के दौर में परखेंगे, तब आप समझ पाएंगे कि क्यों किसान आंदोलन को लेकर इलेक्शन से ठीक पहले प्रधानमंत्री ने वापस ले लिया। ठीक पहले जब लोकतंत्र के मंदिर का उद्घाटन है उससे पहले बैरिकेड्स लगाते हुए इजाजत नहीं दी गई और उसी दिन जंतर मंतर से पूरा तंबू कनात उखाड़ दिया गया, ये कहते हुए दोबारा आपको आने की इजाजत नहीं है। राजनीतिक सत्ता की राजनीतिक जमीन जब लोगों के मुद्दों के आसरे डामाडोल होने लगे तो सत्ता के लिए खतरे की घंटी है ये। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।